नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel TET pass all पर। हेलो। हेलो।
हेलो सर नमस्ते।
हाँ नमस्ते, कौन?
मैं सर नेमचंद वर्मा बोल रहा हूँ सर, बरेली जिला से।
हाँ जी बताइए।
मैं सर शिक्षा मित्र हूँ और अ, 2006 से मैं अपने रामनगर ब्लॉक चंपत और मेरा विद्यालय है संविलियन विद्यालय चंपतपुर सर।
हम्म। अच्छा बताइए।
हम्म, और बाकी सर मैं बहुत काफ़ी समय पहले से ही आपके अ, इस ग्रुप पे जुड़ा हुआ हूँ और जितनी भी आप यूट्यूब पर ऑडियो जो डालते हैं बना के उनको लगातार सुनना हूँ और काफ़ी सेटिस्फाइड भी हूँ क्योंकि मैंने वो नई शिक्षा नीति के तहत मेरे यहाँ जो कार्य हो रहा है कायाकल्प वाला और वो भी देख पा रहा हूँ और बाकी उसी के तहत ये अभी निपुण भारत और अभी शारदा कार्यक्रम चला था वो भी चल रहा है लगातार।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और हाँ और इसके साथ ही साथ उन्होंने अभी आ, नेट परीक्षा कराई थी और आज ही एक स्पेल भी एग्जाम हुआ था जो मैं अभी बीआरसी पर अपने बच्चों को ले गया था।
हम्म हम्म,
एक बच्चा जूनियर से गया था और एक प्राइमरी से।
अच्छा अच्छा।
हाँ तो बाकी मैं सर आ, कोई मुझे किसी भी तरह का संदेह नहीं है, बस मैं थोड़ा एक सलाह लेना चाह रहा था क्योंकि मैं मुझे गवर्नमेंट ने आ, वो करस्पॉन्डिंग वाला वीटीसी कराया है और साथ ही मैं सर टेट और सी टेट जूनियर और प्राइमरी दोनों ही पार्ट पास हूँ।
हम्म, हाँ। हम्म हम्म।
और सर मैं 2018 से लगातार अब तक जो भी परीक्षाएं हुई हैं सभी में बैठ रहा हूँ और पास भी हो रहा हूँ।
हम्म हम्म।
तो बाकी गवर्नमेंट पर भी पूरा विश्वास है मुझे कि नई शिक्षा नीति के तहत मुझे लगभग नया शस्त्र होगा, तब तक उम्मीद है कि मेरा समायोजन हो जाएगा।
हम्म हम्म, बिल्कुल।
लेकिन जी सर, लेकिन मैं ये सोच रहा था कि भविष्य में आगे प्रमोशन के लिए या या आगे मैं परीक्षा में बैठना चाहूँ जैसे टीजीटी वाले में या जूनियर वाली जो भर्ती होगी उसमें, तो उसके लिए मैं बीएड करना सोच रहा था।
हम्म हम्म। हम्म
इसलिए मैंने आपको और इसलिए मैं कन्वेशन के लिए फ़ोन लगाया था सर कि मैं बीएड करूं तो चूंकि मैं इस वो बीएड करना चाह रहा हूं कि मेरा इधर भी मैं ड्यूटी कर रहा हूं विद्यालय में, तो इधर भी मेरा काउंट हो जाए और उधर मेरा बीएड भी हो जाए।
हम्म हम्म हम्म
तो इसके लिए एक संस्था है इग्नू वाली सर,
हम्म हम्म।
तो ये जानकारी लेना चाह रहा था कि इग्नू वाला बीएड मान्य है सर? मैं आगे एग्जाम दूंगा तो हो जाएगा मान्य उसमें सर?
वो केंद्र सरकार केंद्रीय का केंद्रीय व्यवस्था का है सर, केंद्र सरकार का।
हम्म हम्म बताते हैं सारी चीज़ों पर। जैसा कि आपने बताया कि आप लगातार जो है सारे अपडेट्स ले रहे हैं और सेटिस्फाई भी हैं कि सारी चीज़ें होती दिख रही
जी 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 जी। हम्म नहीं नहीं उसमें कोई क्लियर नहीं है, नहीं मुझे उससे संबंधित कुछ जानकारी लेना है, सब लगातार ही सुन रहा हूँ।
हम्म।
अभी आ, कुछ दिन पहले ही वीडियो डाली थी और आपने वो अभी बारह तारीख में जो अभी मीटिंग हुई उसमें अठारह को भी मीटिंग होने वाली है।
हम्म हम्म हम्म,
उससे पूर्व में सत्ताईस को भी मीटिंग हुई थी पुणे में।
हाँ। हम्म हम्म।
और हाँ मैं सारा मतलब कन्वेशन हूँ, कंप्लीट हूँ। और बाकी कुछ लोग हालांकि मैं वो लोग भी संपर्क में रहते हैं, वैसे मैं अपने ब्लॉक से जागरूक हूँ और आ, लगातार जो भी बीओ हैं वो मुझे सभी जानते हैं, क्योंकि मैं लगातार विद्यालय जाने वाले में से हूँ।
हम्म हम्म, अच्छा अच्छा।
और हाँ हाँ और जो भी कंपटीशन वगैरह रहती है तो मैं अपने आप को शिक्षा मित्र नहीं समझता।
हम्म
मुझे केवल मानदेय या वेतन जो मिलता है वो शिक्षा मित्र का मिलता है, लेकिन मैं अपने आप को as a as a teacher feel करता हूँ सर।
हम्म हम्म हम्म,
तो बाकी बाकी वहाँ भी जी जी जी।
बिल्कुल। विभाग को विभाग को ऐसे ही लोगों की जरूरत भी है।
जी जी सर।
देखिए, हम हम लगातार जो है जितने भी शिक्षा मित्र हैं, वैसे तो ज्यादातर लोग फोन करते हैं तो नेगेटिव बातें करते हैं या तो मेरे ऊपर भड़कते हैं, उल्टा सीधा बोलते हैं।
हाँ बिल्कुल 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 सर बिल्कुल। हम्म, जी। हम्म नहीं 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 मैं ये भी सुनता हूँ, लेकिन मैं उन लोगों पर हंसता हूँ सर, क्योंकि जहाँ पर समस्या है वो समस्या का समाधान जहाँ है वहाँ नहीं देख रहे, लेकिन दूसरे पे ब्लेम लगाना या दूसरे से उम्मीद ना करना वो कतई बिल्कुल ही बेवकूफी है सर।
कुछ कुछ चीज को। हम्म हम्म।
मान लीजिए अभी किसी गवर्नमेंट का इस समय अभी आ, शासन है या कोई गवर्नमेंट अपनी सत्ता में या काम कर रही है, तो उम्मीद भी हम उसी से ही करेंगे जिसका कोई मतलब ही नहीं है, जिसका कोई अभी अधिकार नहीं है, जो अभी जिसके हाथ में कुछ है ही नहीं, क्या उससे उम्मीद बनाकर बनाना तो बेवकूफी है।
हम्म हम्म, बिल्कुल।
यदि कोई परिवार में इस समय कोई मुखियागिरी निभा रहा है तो कोई काम कराने के लिए या अपने हित में कोई व्यवस्था बनाने के लिए तो सर हम उस मुखिया से ही तो उम्मीद करेंगे, ना कि ना।
बिल्कुल। हम्म बिल्कुल यही चीज यही चीज हम कहते हैं कि जो भी सत्ता में है, जो भी कुर्सी पर है, करेगा सिर्फ वही।
<laughs> जी जी जी।
आज अगर आज अगर बीजेपी है तो बात बीजेपी की करेंगे।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। जी जी। हम्म बिल्कुल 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 सही बात है।
कल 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 को अगर बीजेपी के अलावा कोई कोई भी राजनीतिक पार्टी आ जाए तो फिर बात हम लोग उससे उम्मीद करेंगे और उसकी बातें करेंगे।
जी। नहीं बिल्कुल बात ठीक है सर, क्योंकि यदि कोई बेरोजगार है, मतलब अभी आ, किसी भी विभाग से बाहर है, तो वो उसको भी आस उसी से ही लगानी पड़ेगी जो आ, जो वर्तमान में या उसके समय में जो गवर्नमेंट है, जो शासन में है।
हम्म हम्म हम्म। बिल, बिल्कुल।
और हम तो सर हम तो उसके अंडर में कर्मचारी हैं, जो भले ही संविदा पर ही सही, तो हमको तो हमको तो उसी से ही उम्मीद लगानी पड़ेगी सर, क्योंकि उसके बगैर और कोई कर ही नहीं सकता।
हम्म। हाँ।
और सर वैसे देखा जाए तो हमारा समायोजन रद्द हो गया था और माननीय मतलब योगी आदित्यनाथ महोदय की केवल एक भगवा क्लब की पावर है कि वो हमारे नेगेटिव चलाते हैं तो घर बैठ जाएंगे।
हम्म हम्म।
वैसे तो हम रिजाइन पहले ही दे चुके हैं, बाकी हमें क्योंकि हम जारी हमारा सर सच्चाई तो यही है कि हमारा समायोजन हुआ 2015 में, तो शिक्षा मित्र से तो हम पहले ही रिजाइन दे चुके हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हाँ। तो ये यही
तो और यदि फिर भी वो हमें विभाग में बनाए हुए हैं।
यही छोटी-छोटी चीज़ें हम एक्सप्लेन करते हैं, समझाते हैं, तो लोगों को थोड़ा खराब लगता है।
जी जी जी।
जैसे अ, मंत्री जी हैं, संदीप जी या द्विवेदी जी कहते थे, अभी भी कहते हैं कि साढ़े 3000 से 10,000 तो वो जो कह रहे हैं वो फैक्ट है।
जी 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 जी। हम्म हम्म हम्म। नहीं नहीं, ये तो सच्चाई को बिल्कुल ही नकारना नहीं चाहिए, सच्चाई तो यही है सर, बिल्कुल बात है।
और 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 ये बात जो शिक्षा में संगठन में कहा जाता है कि हम 30,000 से 10 पर आ गए, ये वास्तविकता है कि 30,000 पर गए थे आप और 30,000 से 10,000 पर आ गए, लेकिन फ़र्क कहाँ है?
हम्म, जी।
आप जब 30,000 पर गए थे तो आप सहायक अध्यापक थे, आज आप 10,000 पर हैं, तो डायरेक्ट 10,000 पर नहीं आए हैं, आप सहायक अध्यापक से सीधा शिक्षा मित्र बने हैं, 3,500 पर आए, फिर वहाँ से आए हैं 10,000 पर।
जी।
खैर, समझने वाले समझ पाते हैं और ज़्यादातर लोग जो है चूँकि मानते हैं कि भाई तकलीफ़ है, तो कहीं न कहीं जो है वो निकलता है, लेकिन जो फैक्ट है, जो सच्चाई है, उसको अ, बात करके उसको समझने में क्या दिक्कत है?
जी।
खैर आप तो सारी चीज़ें समझ रहे हैं, अच्छी बात है।
जी।
तो आपने जो सुन क्वेश्चन किया, तो आप तो इतना तो कन्फर्म हो ही गए हैं कि आपका जो है प्राइमरी में हो ही जाएगा क्योंकि आप TET PASS हैं।
जी जी सर, वैसे तो ये कहा था कि अक्टूबर से प्रक्रिया शुरू होगी, हालांकि वो अभी 2018 वाला जो बीएड एंट्री का जो गजट था उसमें कुछ कमियां थी, और जो अभी राजस्थान की जो सरकार ने वो वहाँ मतलब मतलब कुछ अभ्यर्थी थे यहाँ विवाद थे, कोर्ट में गया था उस संबंधित, तो उसका कुछ आ, कुछ समय के लिए जो अभी आ, उस एनसीटी का जो गजट था उसके संबंध में कुछ ऐसा आदेश आया है कि उसको इम्प्रूव करने के लिए कुछ समय दिया है।
अब हुँ, हुँ। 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 हुँ, हुँ। हाँ, विवाद वहाँ हुआ। हुँ।
शायद आपने भी बताया कि वो नवंबर के लास्ट तक या नवंबर में, हाँ हाँ, वो इम्प्रूव हो जाएगा, तो उसी के लिए थोड़ा विलंब हो रहा है।
हुँ। नवंबर नवंबर में आ जाएगा वो है। तो
मैं मानता हूं कि भले ही दिसंबर ना सही, लेकिन ये सत्र 2023 का है, इसमें ही संभावना हो सकती है ये इसमें काम हो जाए लास्ट।
हाँ, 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 हाँ।
हाँ ये है।
बिल्कुल, बिल्कुल। अभी अभी एक दिन हमने जो है ये अ, पोस्ट डाला था अ, गज़ट जो है नवंबर में आएगा।
जी जी जी।
तो बहुत सारे शिक्षा मित्र जो है अ, मैसेज किए पर्सनली भी, कमेंट भी कहीं किए, कि बीएड के लिए गज़ट आ सकता है, एनसीटी गज़ट ला सकती है, लेकिन शिक्षा मित्र के लिए नहीं।
हम्म। जी जी।
अब वहाँ पर
नहीं, वो नहीं ला सकते ना, क्योंकि वो वजह ये है कि हमारा हमारा समायोजन ही उसमें यदि वो ये कह देते कि विभागीय ही टेट करा लेते तो भी बेहतर होता।
हुँ, हुँ।
लेकिन हम हम देखिए सर, मैं आ, जितने भी संगठन हैं, क्योंकि मैंने पहले ही आपको बताया मैं जागरूक वालों में से ही हूँ, लेकिन मैं केवल मतलब ग्रुपों के लिए जागरूक नहीं हूँ, मतलब संघों के लिए, लेकिन मैं अपने आप में भी जागरूक हूँ।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
जानकारी सबकी रखता हूँ, चाहे साई वाला हो, चाहे चाहे गाजी जी वाला हो।
हर व्यक्ति को हाँ, हाँ।
अभी सीतापुर टीम का भी चल रहा है, एक अवधेश श्रीवास्तव महोदय आ गए हैं, तो वो हाँ, तो तो इस तरह से वो मतलब चंदा वाला प्रकरण चल रहा है, पुनः उसमें डालने हैं सुप्रीम कोर्ट में।
हुँ। हुँ, हुँ।
और बाकी ये लोग, उन्होंने ये कहा था कि हमें अ, मतलब टेट नहीं करना है, चाहे कुछ भी हो जाए।
हुँ, हुँ।
लेकिन काश वो टेट उस समय स्वीकार लेते तो अभी पिछले उर्दू बीटीसी वाले थे, तो उनको विभागीय वो अ, बीटीसी करा मतलब विभागीय टेट कराया था उर्दू वाला।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो उन्होंने एक पैसेज दिया, पैसेज में ही छाँट के उन्होंने कर लिया और हालाँकि उस समय के जो अ, मुख्य सचिव महोदय थे, उन्होंने कहा कि देखिए आप इसे स्वीकार कर लीजिए और उसमें अ, उन लोगों से भी मेरी बात हुई क्योंकि मैं मीटिंग-फ़ीटिंग में कभी-कभी बुलाते हैं वो लोग, मैं जाता रहता हूँ।
हुँ, हुँ। हुँ।
केवल और केवल शाही जी ने ही नहीं माना, बाकी सब लोगों ने ये कहा कि ऐसा है शाही जी मान लीजिए और ये भविष्य में नहीं तो दुखदाई होगा और आज हम लोगों को 20-22 साल हो गई पढ़ाते हुए और अभी अ, और अभी हमके लिए वही अ, मतलब अपने आप में महसूस होता है।
हुँ।
हालाँकि उन लोगों को भले ही ना होता हो क्योंकि वो योग्यता नहीं रखते हैं, लेकिन हम अपनी योग्यता रखने के बावजूद भी हमको वही मानदेय वाली मिल रही है सैलरी, तो वो हम लोगों को ज़्यादा फ़ील होता है।
हुँ, हुँ।
इसलिए हम आपको सही बताएँ सर कि हम टेट वाले हैं, तो हम उन लोगों पर ज़्यादा ध्यान भी नहीं देते क्योंकि वो हम लोगों को नहीं ध्यान देते।
हुँ।
वो ये कहते हैं ना सबका होगा साथ होगा, तो इसलिए हमारे साथ आ जाओ।
हुँ।
हम कहते हैं देखिए साहब योग्यता हाई स्कूल वाला है, तो वो 8वें के बराबर नहीं है, 8वें वाला 8वें वाला ही की योग्यता रखता है, जो हाई स्कूल है या इंटर है उसकी योग्यता अलग है।
हुँ।
इसलिए यदि वो TET pass है तो इसका मतलब ये है कि उसमें कुछ ना कुछ है, वो कुछ जानता है, योग्यता है।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
हाँ, तो इसीलिए न इसीलिए सर जी मानदेय या वेतन में भी डिफरेंस है, तो इसीलिए ही है क्योंकि वो उसका प्रमोशन हुआ है या तो अनुभव है या उसने उस लेवल की परीक्षा पास की है तभी है।
तो हुँ। हुँ। हाँ, हाँ, बिल्कुल।
तो तो कुछ नेताओं की वजह से, कुछ कमियों की वजह से हमारा थोड़ा इस तरह से वो अ, हुआ है सर।
तो बस वही
तो उस चीज़ के लिए समय रहते ही इम्प्रूव हो पाएगा, उसमें भी सुधार हो रहा है नई शिक्षा नीति और उसमें भी उसमें भी सर उन्होंने दिया है 5 3 3 अ, 4 दिया है, मतलब उम, प्री-प्राइमरी में मतलब आंगनबाड़ी के लिए उन्होंने किया है 3 वर्ष और 2 वर्ष हमारा अ, 1 और 2 अर्थात कक्षा 2 तक उन्होंने 5 साल कर दिया है और कक्षा 1 से 2 तक वो प्री-प्राइमरी में चला गया सर, नई स- नई शिक- नई शिक्षा नीति के तहत हाँ, और फिर जी।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्क- हुँ। हुँ। हाँ, यही तो यही तो यही तो फ्यूचर की फ्यूचर की यही तो प्लानिंग है कि जो है तो
हाँ, हाँ और 3 से 5 तक हमारा वो प्राइमरी रहेगा और ती- अ, और उसके बाद 6 से 8 तक वो 3 साल हमारा जूनियर रहेगा। फिर माध्यमिक वाला भी अ, 2000 से पूर्व जो रहा करता था अ, मा- माध्यमिक का कि अ, उन्होंने 9 और 10 हाँ, 9, 10 और 11, 12 इस तरह से हमारा अभी अभी वही होने वाला है, 9, 10, 11, 12 4 साल के लिए वो कंबाइन होगा और सीधी सीधी इंटर में ही ऐसा कहा जाता है कि सीधे इंटर में ही उनका बोर्ड का एग्ज़ाम हुआ करेगा।
हुँ। 9, 10th, 11th, 12th हाँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। चलिए सारा सारा अपडेट्स तो ह- है ही आपके पास, सारा चीज़ पढ़ रहे हैं आप और
ऐसा है उसमें। हुँ। हुँ। हाँ, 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 वही तो थोड़ा जब मतलब थोड़ा रखता हूँ मैं जानकारी भी, बाकी आपको भी मैं लगातार सुनता हूँ और नेगेटिव लोगों से थोड़ा दूर रहता हूँ और अभी जी, जी।
हुँ, हुँ। बिल्कुल, आपने जैसा कहा कि आप जो है हर जितने भी आप लोगों के संगठन बने हुए हैं, सब में जो है आप नज़र रखते हैं सब पर और हर चीज़ की जानकारी रखते हैं, यही होना चाहिए।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
जो व्यक्ति सिर्फ़ एक दिशा में देखिएगा तो बाकी चीज़ें छूट जाएँगी और जो हर तरफ हर तरफ नज़र रखेगा कि कहाँ क्या चल रहा है, ह- सबकी बातें सुनेगा, तो उसमें वो डिसीज़न ले पाएगा, समझ पाएगा कि क्या सही है, क्या गलत है।
हुँ। नहीं सर, बिल्कुल, बिल्कुल सर। हुँ। हुँ।
जब सारा चीज़ जानेगा ही नहीं, तो जो एक कह रहा है उसी में रह जाएगा।
जी, जी। हुँ, नहीं सर, बिल्कुल, बिल्कुल, उसके पक्ष नहीं, उसके पक्ष और विपक्ष दोनों ही जानना चाहिए, फिर अपने आप में डिसाइड करना चाहिए कि कौन व्यक्ति सही है, कौन-सा मतलब कौन हमारे लिए सही अ, मतलब गाइडेंस कर रहा है।
हुँ। हुँ।
मान लीजिए सर चलो ठीक है, हम 1 परसेंट आपकी बात को हम इग्नोर कर दें, क्यों?
हुँ।
क्योंकि हमें बुरा लगेगा। मान लीजिए शिक्षा मित्र के लिए कह रहा हूँ कि मुझे बुरा लगेगा उसे कि साहब ये गलत कह रहे हैं कि बीएड वालों का ये ऐसा होगा, लेकिन आप कर भी तो कुछ नहीं सकते, केवल अ, नेगेटिव ऊर्जा रखोगे या नेगेटिव बातें अपने दिमाग में रखोगे तो इससे हताशा और निराशा ही होगी।
हुँ, हुँ। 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 बिल्कुल, बिल्कुल। यही यही हर किसी को
<laughs> ठीक है, होगी नहीं होगी? तो सर बेहतर है कि हमें ऐसे व्यक्ति के संपर्क में रहना चाहिए जो हमारे लिए अ, एनर्जी दे, हौसला बढ़ाए, कुछ नया करने के लिए कहे।
यही बात यही बात हम हर किसी को समझाते हैं कि पहले आप तय कर लीजिए कि आपके हाथ में क्या है, आपके हाथ में क्या नहीं है। जो चीज़ आपके हाथ में है ही नहीं उधर आप निरर्थक प्रयास मत कीजिए और जो चीज़ गवर्नमेंट को करना है वो तो किसी के हाथ में नहीं, गवर्नमेंट को ही करना है।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल सही बात। जी सर।
तो जो गवर्नमेंट की चीज़ें हैं, वो आप चाहे कोई जान भी दे दे, उससे नहीं बदलने वाला है और आज तक तो धरना, कोर्ट कचहरी कितना करके देख लिए, कोई लाभ नहीं हुआ।
जी सर। हुँ।
चलिए 2-4 धरना और करके देख लीजिए, होगा तो तभी जब
देखिए बिल्कुल, बिल्कुल। देखिए सर पहले तो गवर्नमेंट सभी लगभग समान ही होती हैं और बाकी कुछ में कुछ विशेषताएँ होती हैं, लेकिन मैं मानना हूँ कि इस बार ये बीजेपी आई है, इसमें अपना कुछ तो विशेषता है।
हुँ।
हालाँकि किसी की हठधर्मी नहीं अपने हिसाब से काम करती है। वैसे तो सभी गवर्नमेंट अपने हिसाब से करती हैं काम, लेकिन सभी गवर्नमेंट की जो योजनाएँ होती हैं, वो अपने हिसाब से योजनाएँ लाती हैं, उनको केवल अ, ये ना सोचा जाए कि हमारा अनिहित हो गया।
हुँ। हुँ।
अरे जो उसकी योजनाओं में फँस गया उसको फ़ायदा हो गया, जो उसकी योजनाओं में छूट गया उसको नुकसान हो गया।
हुँ।
इसलिए ना तो कोई ग अ, मतलब गवर्नमेंट खराब होती है, ना ही सही होती है, वो अपने हिसाब से काम करती है।
बिल्कुल।
अब किसी पे उँगली जी सर।
कोई भी कोई भी सत्ता में आएगा, कुछ तो प्लान करेगा वो और जो प्लान वो करेगा, वो काम होगा, उससे कुछ न कुछ लोगों को लाभ होगा।
हुँ। हुँ, जी। हाँ, बिल्कुल। जी।
तो जो लाभ हमें होगा तो वो तो खुश रहेगा और जो जिनको लाभ नहीं हो रहा है वो नाराज़ रहेगा और ये हमेशा होगा, हर कोई हमेशा खुश हो ही नहीं सकता।
वही।
हर
अभी और सर अभी कुछ हमारे संबंध में कुछ बीटीसी वाले भी हैं, तो वो भी संपर्क पूछते रहते हैं कभी-कभी ब्लॉक में ना सर मुझसे पूछते हैं अब क्या हो रहा है, अब क्या होगा?
हुँ, हुँ।
तो ऐसे कुछ लोग पूछते हैं, अब क्या आप ये कह रहे थे, मैंने देखो इस तरह से प्रक्रिया चल रही है।
हुँ, हुँ।
जैसे एक सर ने आप अ, शायद कल 20-22 घंटे पहले ही बात हुई थी, तो उनकी मैंने ऑडियो सुनी थी, वो कह रहे हैं हमारे कई साथी हैं 20-25 लोग, वो हमसे संपर्क करते रहते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
ठीक है सर, तो आपको लग रहा होगा कि मैंने सुना है, बस सुनता रहता हूँ। तो ऐसे ही मुझसे भी सर पूछते रहते हैं, तो मैंने कहा देखिए ये कुछ व्यवधान आ जाते हैं बी अ, बीच में, उस वजह से थोड़ा काम हो रहा है, लेकिन जिस काम को परमानेंटली अ, करना हो और सही तरीके से करना हो, तो उसके लिए थोड़ा समस्याएँ तो होंगी ही सर, समय तो लगेगा ही।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
जो समस्याएँ हैं बीच में उनको हटाते हुए ये आपको परमानेंटली सही काम क- देना है या सही नियुक्ति देना है, तो उसके लिए तो थोड़ा समय लगेगा ही, सही-सही काम करना है। ये नहीं कि बाद-बाद बाद-बाद आपको कोर्ट में या कहीं आपको अ, अवैध ठहराया जाए, उससे बेहतर है देर आए दुरुस्त आए, सही-सही काम हो।
काम भी हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
जी, तो इस तरह से जी सर व- जी जी सर।
चलिए तो अच्छी बात है अच्छी बात है, आप भी जागरूक हैं और अन्य लोगों को भी जो है बताते रहते हैं। हम तो यही प्रयास करते हैं कि लोग हमसे जुड़े हैं।
तो जैसा जी सर, जैसे सर आ, एक बीटीसी वाले महोदय से बात हुई तो वो कह रहे हैं नहीं ये गजट नहीं आएगा।
हुँ, हुँ।
तो मैंने देखिए नई शिक्षा नीति आपने देखी होगी और नहीं तो आप ये मैंने आपको बताया, मैंने आप उनको सुनिए और कहीं कहीं कुछ मुख्य पृष्ठ हैं उसको देख लीजिएगा जो वास्तव में हमारी बेसिक की और और उसकी मतलब जूनियर की शिक्षा के लिए योग्यता उन्होंने रखी है तो केवल बीएड ही रखा है।
हुँ।
और जिसने इतना बड़ा प्लान बनाया हो, आ, एक उन्नीस सौ चौसठ अड़सठ के बाद में उन्नीस सौ छियासी थी दूसरी और तीसरी और तीसरी ये 2020 आई है, तीसरी नई शिक्षा नीति है, तो इसमें वो अपने हिसाब से काम करेंगे और अपने हिसाब से काम करेंगे।
हाँ। हुँ। हुँ।
उन्होंने बीएड को ही रखा है, इसमें वरीयता दी है।
हुँ।
बाकी अन्य जो डिग्रियां हैं, डीएलएड है, बीएड है या दुरुस्त बीटीसी है, वो 2030 तक ही आ, 2030 तक ही उनको टीचर बनाना है। उसके बाद में तो शायद उनको समझ में आए तो मौका दें, अन्यथा नई शिक्षा नीति के लिए तो के तहत तो उन्होंने मना कर रखा है, केवल बीएड ही वैलिड रहेगा। इतना बड़ा सपना जिसने पाला हो सर, तो क्या वो वो पुरानी जो समस्या है, थोड़ी सी समस्या आ गई हो उसमें गजट में, आ, तो तो क्या उसमें उसको मतलब उतना सपना आ, तोड़ देंगे क्या वो, या उतना प्लान खत्म कर देंगे एक समस्या के लिए?
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
अभी आपने भी बताया और बात भी ठीक थी, 2019 में शायद आया था, नहीं 21 में आया, 19 में वो आ, टेट वाला सर जो ऑल लाइफ होगा, हाँ हाँ 21 में आया था, तो 21 में आया 21 में, लेकिन 2011 से उन्होंने टेट को वैलिड किया था।
आजीवन हाँ, आजीवन वाला 21 में। हुँ।
तो ऐसे ही यदि वो एनसीटी दोबारा से मीटिंग करेगी तो क्या वो अपने आदेश अनुसार वो उसको गजट को वैलिड नहीं करेगी साहब? उसको इस तरह से तारीख से उसको मान लिया जाए, वही उसका ही काम था, तो वही अपने अपने मतलब मीटिंग करके वही ये आदेश करेगा, ये गजट नया लाएगा कि आ, कि इस गजट को पूर्व से ही माना जाए, तो बिल्कुल हो जाएगा, उनके हाथ का काम है सर।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल, सारी चीज़ें हो रही हैं, बस अ अ, थोड़ा-सा धैर्य रखना है।
क्यों? हाँ हाँ वो भी रही।
और आपने जो पूछा कि जो है फ्यूचर में अ, प्रमोशन या अपर लेवल में कहीं जाने के लिए तो
जी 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 हाँ हाँ हाँ, तो वो इग्नू वाला सर जी मैं जो थोड़ा समझा दीजिएगा, ये वैलिड है या नहीं है और मुझे कहाँ कहाँ वरीयता मिलेगी, इसके लिए मैं सर थोड़ा कन्वेशन करना चाह रहा था आपसे सर, इसीलिए इसी उद्देश्य से ही फोन लगाया मैंने सर।
हाँ। हुँ। हुँ, हुँ, तो आपका जो दूरस्थ बीटीसी है, तो दूरस्थ से जितने भी कोर्सेज़ हैं, वो समकक्ष हैं रेगुलर के बिल्कुल।
जी जी सर। हाँ हाँ जी जी बिल्कुल बिल्कुल रेगुलर जी।
तो आप प्राइमरी में तो हो जाएँगे और बीटीसी वालों का प्रमोशन जूनियर में हो ही जाता है।
जी सर।
यानी प्र जूनियर का रास्ता और खुला हुआ है, उसमें जाने में कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म, जी। जी सर।
आप चाहे प्रमोशन के थ्रू जाइए या डायरेक्ट भर्ती आती है, तो भी आप आवेदन कर लेंगे वहाँ।
जी सर।
अब इसके बाद आता है अपर लेवल इससे यानी टीजीटी वगैरह, तो वहाँ पर तो अ, बीएड ही है सिर्फ़।
जी।
तो उसके लिए आपको अगर आप अ, रेगुलर करेंगे तो वो मैटर फँसेगा इसलिए डिस्टेंस से ही करना आपके लिए, तो इग्नू, राजर्षि टंडन इन्हीं संस्थानों से करना होगा और ये पूरी तरह से वैलिड हैं।
जी जी। जी सर, वैसे मेरे सर हैं वो डिग्री कॉलेज में इसमें प्राचार्य हैं।
हम्म हम्म।
चूँकि मेरा सर पहले से ही सपना रहा है, पहले मैं फौज में जाना चाह रहा था सर, लेकिन मेरी हाइट हुई नहीं, तो फिर मुझे लगा कि मुझे अपने गुरु की तरह ही बनना है।
अच्छा। हम्म।
एक इंद्रदेव कश्यप जी हैं, वो इस समय सीतापुर में हैं, और हाँ हाँ वो भी प्राचार्य ही हैं डिग्री कॉलेज के।
अच्छा अच्छा।
बाकी एक सर और हैं, मतलब उनका नाम है मौर्य जी हैं, तो वो भी प्राचार्य हैं।
हम्म हम्म।
वो इंग्लिश बोलते थे लगातार, उस पर स्पीच देते थे, तो मुझे लगता था कि सर मैं मुझे भी इन्हीं की तरह बोलना है। और तो फिर मैंने ग्रेजुएशन किया इंग्लिश से, और साथ ही मुझे लगा कि हिंदी में भी मुझे अच्छा होना चाहिए, तो हिंदी के लिए आ, फिर हिंदी में भी मेरा ग्रेजुएशन है, दोनों साहित्यिक भाषाओं से ही मेरा ग्रेजुएशन है सर।
हम्म। अच्छा।
और हाँ, साथ ही इंग्लिश वो संस्कृत में मेरी थोड़ी रुचि रही है, तो वैसे मैं संस्कृत में मैंने ज़्यादा तो नहीं किया, लेकिन वैसे पढ़ लेता हूँ।
हम्म।
और आ, उसमें और टेट में भी मैंने वैसे, हालांकि मेरा ग्रेजुएशन है उसमें, ग्रेजुएशन है उसमें इंग्लिश में, लेकिन मैंने टेट में अधिकतर इंग्लिश संस्कृत से भी परीक्षाएं पास की हैं टेट की।
अच्छा अच्छा।
तो मैंने देखा कि उसमें हाँ माहेश्वर सूत्र वगैरह, उपसर्ग प्रत्यय और संधियां और कारक चिन्ह वगैरह वो सभी, और बाकी रचनाएं वगैरह जो होती हैं वो अच्छे से खूब तैयार की।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगा कि संस्कृत भी अच्छी है, लेकिन वो थोड़ा समय मेरा निकल गया, क्योंकि मैं सोच रहा था कि क्यों ना संस्कृत से ही कर लिया जाए, इस समय संस्कृत की ज़्यादा डिमांड है। तो देखिए सर, हाँ हाँ, तो ऐसा है सर, देखिए हाँ, मैं सोच रहा था कि मेरा बेसिक में तो मैं हूँ, और ये सत्य है कि मुझे निकाला नहीं जाएगा, क्योंकि मैं ऑलरेडी TET PASS हूँ, और प्राइमरी ही नहीं प्राइमरी नहीं जूनियर की भी तीन मार्कशीट है मेरे पास में, और चार पांच मार्कशीट प्राइमरी की हैं, उसमें टेट और सी टेट दोनों की ही हैं।
सही है। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
इसलिए मैं जी जी
तो आप जो है, आप जो है अगले साल, मतलब इस साल जब भी प्रक्रिया शुरू हो जाए इस सत्र में, अगले सत्र से तो आप प्राइमरी में परमानेंट सहायक अध्यापक तो हो ही जाएंगे।
जी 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 सर।
और हमें जहाँ तक उम्मीद है कि आने वाले अ, दो से तीन साल में आप जूनियर में प्रमोट हो जाएंगे।
हम्म। जी। चूंकि सर हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं, अगले बार जो प्रमोशन होगा वो केवल और केवल TET PASS वालों का ही होगा सर।
जूनियर हासिल कर लेंगे।
वो परीक्षा, हाँ टेट कंपलसरी हो गया।
हाँ, अब तो टेट TET PASS, हमें लगता है कि जो उनतीस हजार भर्ती आई थी जूनियर की, उसके बाद ना ही भर्ती आई है ना ही प्रमोशन हुआ है।
जी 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 सर। हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वो विज्ञान और गणित वाली आई थी सर।
हाँ, तो जब 2009 में RTE_Act लागू हुआ, 2010 से टेट कंपलसरी हो गया, तो ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ प्राइमरी के लिए हुआ, वो तो प्राइमरी जूनियर दोनों के लिए।
जी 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 सर।
और जब भी
नहीं, बेसिक के लिए हुआ है, और बेसिक सर एक से लेकर आठ तक माना जाता है, इसलिए वो सभी के लिए ही हुआ है सर।
हम्म, तो वहाँ जूनियर में भी जब भी प्रमोशन होगा तो टेट वालों का ही होगा हर हाल में, बिना टेट वालों का नहीं।
और इससे आपकी ये बात और क्लियर हो जाती है, क्योंकि जब भी टेट हुआ है तो हमेशा दो टेट हुए हैं, फर्स्ट और सेकंड।
हम्म। हाँ।
तो इसका मतलब ये है फर्स्ट प्राइमरी के लिए और सेकंड जूनियर के लिए। तो उन्होंने जब दोनों टेट करा रहे हैं उसी समय से ही लगातार ही करा रहे हैं, तो बेहतर है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो ये तो क्लियर ही स्पष्ट ही हो जाता है कि सर प्राइमरी और जूनियर केवल टेट बेस पर ही आगे प्रमोशन होगा सर उसमें।
बिल्कुल बिल्कुल। और अ, टेट के बेस पर प्रमोशन होगा, और अब की जो प्रमोशन होगा
हम्म हम्म।
जी।
विभागीय प्रमोशन होने के चांसेस कम है, विज्ञापन जारी होगा, उसमें आवेदन करने के लिए एज वगैरह में छूट, वेटेज वगैरह ये सब दे करके फाइट करना पड़ेगा, हमें लगता है इस तरह का रहेगा, क्योंकि एडेड जूनियर का भी भर्ती आया तो उसमें इसी तरह विज्ञापन निकला।
हम्म। जी। जी जी। हाँ नहीं बिल्कुल।
तो आपका जो है प्राइमरी और जूनियर यहाँ तो हो गया है।
हम्म, जी जी जी।
अब आप जो है आ, वर्ष में दो बार शायद एडमिशन ले रहा है इग्नू, तो हो सकता है आ, ये ठंडी में दिसंबर या जनवरी के आसपास एडमिशन फिर से शुरू हो।
जी। जी सर। जी जी। मैंने सर थोड़ा वेबसाइट देखा उसका, मैंने तो एक तो वो समय निकल गया, वो जून जून में लगभग लेता है, काम करता है जून में, जुलाई वाला।
हम्म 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 हम्म
जून का आवेदन लेता है, जुलाई में एंट्रेंस होता है सर उसमें।
हम्म हम्म एंट्रेंस होता है।
सौ नंबर का पेपर होता है, एंट्रेंस होता है। और अभी ये अ, अभी नवंबर से शुरू होगा, मैंने उस पर देखा, वेब वेबसाइट पर देखा उसके इग्नू वाले पर, नवंबर में एंट्रेंस होगा और एग्जाम सर उसका जनवरी में होगा सर, जनवरी के फर्स्ट वीक में होगा।
हाँ वही बताया ना। तो बस एक आध महीने बाद जो है अ, उसका विज्ञापन वगैरह आ सकता है।
जी जी।
तो नज़र रखिए, इग्नू हो या राजेश टंडन, किसी से भी जो है आप बीएड कर लीजिए। और ये लोग डिस्टेंस से कराते हैं तो संडे संडे क्लास रखते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये वैलिड है पूरी तरह से।
जी। जी जी सर। ठीक है सर।
पहले जब शुरू में राजस्थान ये इग्नू ने कराया था तो 2007-8 के आसपास थोड़ा विवाद हुआ था, 7-8 क्या 4-5-6 विवाद।
जी। नहीं नहीं, चार में हुआ सर, चार से पूर्णतः वैलिड हो गया है ये।
हाँ
चार से पूर्व इतना वैलिड नहीं था, लेकिन चार के 2004 के बाद ये पूर्णतः वैलिड हुआ, कोर्ट से वैलिड हुआ है ये बिल्कुल सर।
हाँ तो हम्म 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 तो अब ये डिस्टेंस पहले क्या था कि इसमें भाई प्रैक्टिकल चीजें हैं और डिस्टेंस से प्रैक्टिकल नहीं होता, इस तरह का विवाद था।
जी जी।
फिर फाइनली इस पर जो है जजमेंट आया जब लोग कोर्ट गए और फिर क्लियर हो गया कि नहीं ये पूरी तरह वैलिड है, और अब तो आराम से हर कोई डिस्टेंस से भी कर रहा है।
जी जी। इससे इसमें भी सर आ, कई संस्थाएं जो केंद्र की कई संस्थाएं हैं उनके माध्यम से होता है, वो सारी संस्थाएं केंद्र की वैलिड हैं।
हम्म हम्म हम्म
और साथ ही मुझे ये जानकारी मिली यूट्यूब से भी, और एक सर हैं वो बता रहे थे कि वो ऑल यूपी में ऑल यूपी में इस बीएड से आप कहीं भी जॉब ले सकते हो सर।
इग्नू वाला या राजटंडन वाला, ये जो संस्थान है ऑल इंडिया, हाँ ऑल इंडिया कहीं भी।
हाँ। नहीं, ऑल यूपी नहीं सर, ऑल इंडिया में, सॉरी, हाँ ऑल इंडिया में सर। हाँ बाकी तो कुछ तो राज्य वाले होते हैं, लेकिन ऑल इंडिया में इसमें इसे कहीं भी जॉब ले सकते हो किसी भी राज्य में सर।
हाँ जो भी अ, किसी राज्य के अंदर कोई बोर्ड चल रहा हो या कोई संस्था केंद्र की हो, तो उससे जो भी सर्टिफिकेट, मान लीजिए किसी ने यूपी बोर्ड का कोई सर्टिफिकेट लिया, कोई आसाम बोर्ड का ले लिया, लेकिन ऐसा नहीं कि वो वहां से सर्टिफिकेट ले लिया तो वो बस उसी स्टेट में वैलिड है, पूरे भारत में वैलिड है।
हाँ। जी जी जी। जी जी। हम्म जी। जी। जी सर। जी सर।
तो अगर बीएड किसी ने किया हो राजस्थान से, एमपी से, जम्मू से, या बीटीसी किया हो, या डीएलएड किया हो, या हाई स्कूल इंटर किया हो, कोई भी कोर्स कहीं से किया हो, पूरे भारत में सब वैलिड है।
जी। हम्म, जी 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 सर। जी सर।
बस ये है कि वो किस संस्था से कर रहा है, वो संस्था जो है अप्रूवल मिला हो उसको, वो इनवैलिड ना हो संस्था।
संस्था वैलिड है तो पूरे भारत में वो सर्टिफिकेट वैलिड है।
जी सर।
तो इग्नू और रायचंदन ये पूरे भारत में वैलिड है। आप बिंदास जो है जिसमें भी एडमिशन आपको लेना हो, इग्नू से अगर हो जाता है तो इग्नू से, रायचंदन हो जाए तो उससे।
जी जी।
और अब तो इग्नू ने कुछ रूल भी शायद बदल दिए हैं कि जिसने जो है आ, ये डीएलएड या बीटीसी वगैरह किया हो उन्हीं को अब लेते हैं बीएड में। पहले तो था कि
हाँ उसमें हाँ जो एजुकेशनल के जो कोर्स हैं विशेष रूप से टीचर वाले तो वो अ, वो उस व्यक्ति को ही लेते हैं वो प्रमाणित कराते हैं विद्यालय से कि आप किसी विद्यालय में पढ़ा रहे हैं उसी को ही वरीयता दे रहे हैं जैसे कि बीटीसी या बीएड कर रहे हैं तो उन लोगों को ही वरीयता दे रहे हैं जो पढ़ा रहे हैं।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ पहले हम्म।
ऑलरेडी मैं तो खैर अपने बेसिक में 2006 से पढ़ा रहा हूँ और मेरे तो सब अ, सभी कर ही देंगे कोई जी।
हम्म। हम्म। पहले पहले ऐसा नहीं था। पहले था पहले था कि डायरेक्ट बीएड में एडमिशन इग्नू वगैरह में ले लेते थे।
जी सर।
बस ये शर्त था कि आप कहीं पढ़ा रहे हो और आपने बीटीसी वगैरह किया है नहीं किया इस तरह का कोई शर्त नहीं था। अभी जो है कंपलसरी कर दिए हैं।
जी सर।
क्यों? क्योंकि जब एनआईएस डीएलएड हुआ उसके बाद से ये नियम बदला, क्योंकि गवर्नमेंट ने उन सभी टीचर्स को ट्रेन कर दिया जो कहीं भी पढ़ा रहे थे।
जी सर।
तो जब कोई कहीं पढ़ा रहा है, ये शर्त लगा हुआ है इग्नू के बीएड में, तो यानी कि वो ट्रेंड भी तो होगा, इसलिए वो शर्त जो पढ़ाने वाला था उसको चेंज करके कर दिया कि जो है आपने बीटीसी, डीएलएड, दूरस्थ बीटीसी या इस तरह का कोई ना कोई कोर्स किया हो।
जी सर। जी जी सर। जी सर।
तो कोई दिक्कत नहीं है, आप तो ट्रेन भी हैं और इतने सालों से पढ़ा रहे हैं, तो आराम से जो है एडमिशन लीजिए और बिंदास।
नहीं बाकी सर अ, बस ये है कि देखिए सर वो काम अ, व्यक्ति अच्छे से करता है जिसमें उसकी रुचि है।
हाँ।
क्योंकि मेरी सर पढ़ाने में ही रुचि है और कोई भी टॉपिक को मैं तो ये मानता हूँ कि कोई व्यक्ति कोई टीचर है उस अ, और किसी टॉपिक को समझा रहा है तो उसे वैसे कहावत में ये कहते हैं कि कम से कम सौ तरीके आना चाहिए लेकिन सौ नहीं आए तो अपना टीचर का पद या टीचर कहलवाने के लिए कम से कम तो नौ तरीके तो आना ही चाहिए सर कि हम नौ तरीके से उस छात्र को समझा सकते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
इसीलिए चूंकि आज आज एग्जाम था तो एक उन्होंने वो मतलब वहां से हमारा डैड मतलब जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान हमारा डैड फरीदपुर लगता है सर।
अच्छा।
तो वहाँ से मैडम जी हैं वहाँ प्राचार्य तो उन्होंने आज क्वेश्चन पेपर वैसे कल होने को था लेकिन हमारे यहाँ बीआरसी पर आज कल के लिए ऑडिट था वहाँ तो कल तो नहीं हो पाया लेकिन आज था। मैं दो बच्चों के ले गया अपने यहाँ से एक जूनियर का बच्चा था एक वहाँ का।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो हाँ हाँ वहाँ पर वही स्पेल भी वाला एग्जाम था कंपटीशन है बाद तो उसमें इमला वगैरह लिखवाना था और उसमें फिल इन द ब्लैंक्स वो कुछ स्पेलिंग भरनी थी जो वर्ड दिए थे उन्होंने ब्लैक बोर्ड पर।
हम्म हम्म। हम्म हम्म,
तो हाँ तो इसलिए उसमें मैं दिया। अब वो समझ नहीं पा रहे थे एक पैट्रियट था शब्द था पैट्रियट देशभक्त उसमें हाँ हाँ तो उसमें उन्होंने पी के बाद ए आना चाहिए और उसके बाद में T R T R I के बाद ओ आना चाहिए, फिर टी आना चाहिए।
देशभक्त हाँ।
तो उसमें दो ऑप्शन, उन दो कॉलम छोड़े थे, उसमें एक ए भरना चाहिए पी के बाद, उसमें ओ भरना चाहिए था। इस तरह से स्पेलिंग थी। कुछ एक क्यू बोला था, क्यू, तो क्यू बोला, क्यू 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 मीन्स कतार, पंक्ति।
हम्म। हाँ हाँ हाँ।
ठीक है सर, तो उसमें ही कह रहे थे कि ये तो शब्द ही गलत है, कैसे, ये तो वर्ड ही गलत है। मैंने नहीं सर, आप ध्यान से देखेंगे, इसको बनाएंगे तो इसका मीन्स कतार होगा और इसमें स्पेलिंग क्यू के बाद यू आएगा, फिर ई यू, फिर ई होगा।
हम्म। हम्म, जी। हम्म।
मैंने ये कहा, लेकिन एक क्यू एक यू भरवा रहा है, क्यू के बाद यू होगा और लास्ट में ई भरवा रहा है वो।
हम्म।
तो तो वो कह रहे, तो उनने देखा सर ने, बोले सही कह रहे हो आप। तो इस तरह से मतलब ऐसा नहीं है, या आप किसी भी विषय को आप अच्छे से पढ़ाएंगे या जानकारी होगी तो आपको स्पेलिंग भी फिल कर पाएंगे, उसे देख पाएंगे।
हम्म।
अब टीचर ही कंफ्यूजन हो रहे हैं तो बच्चे क्यों नहीं होंगे सर।
अभी तो ये कंडीशन है कि जो भी कार्य शिक्षक हैं, सहायक अध्यापक हों या अनुदेशक हों या शिक्षा मित्र हों, सब में बीएड बीटीसी डीएलएड जो भी लोग हैं वो भी, और शिक्षा मित्र में बहुत सारे लोगों को जो है, चाहे हिंदी में या इंग्लिश में लिखना हो तो लिख नहीं पाएंगे शुद्ध।
तो हम्म, जी सर। हम्म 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 हम्म, जी सर। हम्म हम्म जी जी। हम्म हम्म हम्म, ये तो है सर, बिल्कुल बिल्कुल। देखिए सर, जिसको संधियां आती है, यदि अ, मतलब व्यंजन संधि जैसे आती है ठीक से, तो मैं समझता हूँ तभी होगा।
हम्म हम्म।
अब जैसे उज्जवल शब्द है, उसमें आ, उत प्लस ज्वल लिखा है तो उसमें दोनों ही जा आधे बनते हैं।
हाँ। हाँ।
ठीक है, उज्जवल है, आशीर्वाद है, तो उसमें आशीर्वाद में वो र- रेफ है, रेफ रा को रेफ जो ऊपर जो लगता है रा, तो तो उसको सर अ, वो पहले ही लगा देते हैं, तो आशीर्वाद का आशीर्वाद कर देते हैं।
हाँ। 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 आशीर्वाद कर देते हैं, हाँ।
हाँ, तो इस तरह से एक श्रृंगार शब्द है सर, श्रृंगार में श्रा बनाएंगे और बीच में एक रा भी बनाएंगे और री की मात्रा भी लगाएंगे, तब लगेंगे, तो वो गलत हो जाएगा।
हम्म, हाँ।
केवल री की मात्रा लगना चाहिए उसमें सर जी, नीचे, तब शुद्ध होगा।
हम्म हम्म हम्म।
तो ऐसे कुछ शब्द हैं कि जो आ, कहीं कहीं गूगल में भी गलत होते हैं, जो आप, आ, आप सर कोई भी शिक्षक हो आ, अपने अभ्यास में रखेगा, पढ़ता रहेगा, तैयारी करता रहेगा, तो वो सही से कर पाता, अन्यथा वो देखिए सर, और जूनियर का कोर्स तो ऐसा है सर, या तो वो अपने आप में अपने वो जो सब्जेक्ट पढ़ा रहा है उसमें ग्रेजुएट हो, या फिर या फिर उसको आ, मतलब लगातार अध्ययन कर रहा है, पढ़ा रहा है, वही डील कर पाता है।
हम्म।
जूनियर का कोर्स तो वास्तव में। अब बाकी चार पांच में भी कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो आ, आ, लगातार पढ़ा रहा है या शिक्षक पढ़ रहा है, वही उसको डील कर पाएगा, बच्चे को सही से समझा पाएगा। और मे, मेरा मानना तो ये है सर कि अ, जो शिक्षक लगातार पढ़ रहा है वही कुछ नया दे सकता है और सही पढ़ा सकता है।
हाँ बिल्कुल।
कहने का मतलब यह है कि जो दीपक जला हुआ है सर, वो एक को नहीं लाखों करोड़ों दीपकों को जला सकता है। ठीक है सर, प्रज्वलित कर सकता है। जो दीपक स्वयं ही बुझा पड़ा है वो क्या दूसरे को प्रज्वलित करेगा सर।
बिल्कुल बिल्कुल। और यहाँ पर यहाँ पर लोग कंफ्यूज रहते हैं।
ठीक है सर। है सर। हम्म।
पढ़ाना अलग चीज है, सिखाना अलग चीज है।
हाँ हाँ बिल्कुल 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 सही है।
पढ़ाने पढ़ाने को तो कोई व्यक्ति पढ़ा सकता है, कोई भी राह चलता व्यक्ति किसी को पढ़, पकड़ लीजिए, उससे कहिए पढ़ा दिए, वो पढ़ा दे।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। जी।
लेकिन पढ़ाने का जो तरीका हो ताकि बच्चे को स- वो अ, बच्चा सीख भी पाए और आसानी से सीख ले और गहराई से सीख ले, तो सिखाना एक अलग चीज़ है और सिखाने का काम वो ही करा पाएगा जिसकी बात आप कर रहे हैं।
हम्म। जी जी बिल्कुल। जी, नहीं बिल्कुल सही बात है। अब देखिए सर आ, कोई भी आ, वो मूल शब्द क्या था या मूल वर्ण क्या है, मूल शब्द क्या है, उसके बाद में किससे मिलकर ये बना है, तो वो वही बना बता पाएगा और वही समझा पाएगा जो अध्ययन कर रहा है सर। अब जैसे मान लीजिए, अब देखिए ए है, हमारा अल्फाबेट में ए आता है सर, ए मतलब अब वो पढ़ाते हैं छोटी ए बड़ी ए छोटी ओ बड़ी ओ, लेकिन छोटी और बड़ा कुछ नहीं होता।
बिल्कुल। हुँ, हुँ। हुँ।
अभी चारों वर्ड ये संयुक्त स्वर हैं सर, चारों अक्षर जो हैं वो संयुक्त स्वर हैं और ये किसी के मिलने से बने हैं, तो वो छोटा तो हो ही नहीं सकता।
हुँ। हाँ।
वे चारों वर्ण दीर्घ है सर, वो आ ए ऐ ओ औ ये दीर्घ है, और दीर्घ में ए सर जो बना है और ई मिलकर बना है ए सर, और आ और उ मिलकर ओ बना है।
हुँ।
लेकिन अब ये बात को वो पढ़, पढ़ पा, समझा पाएगा ना कि, कि सर जो जिसने अध्ययन किया है, अल्फाबेट का ही अध्ययन किया हो जिसने, वो समझा पाएगा।
ये अ, क्लास 6 में जो है हिंदी में है और संस्कृत में भी है।
जी जी।
संस्कृत और पहले होगा 6 से हिंदी में है।
हाँ हाँ नहीं जो ये सा, जी जी आप थोड़ा सा वो देखेंगे, संधियां देखेंगे तो इसमें आएगा सर। और
हाँ, तो 6 से शुरू होता है संधि।
जी जी सर, और थोड़ा जानकारी के लिए अभी चार पांच में शुरू कर दिया है, लेकिन हल्का ही है, थोड़ा दीर्घ संधि है उसमें और हल्की दीर्घ संधि दी है, थोड़ा कहीं कहीं गुण संधि है, बस इतना ही है।
अच्छा।
थोड़ा परिचय कराया गया है और उधर अ, शब्द रूप और अ, धातु रूप थोड़े थोड़े दे दिए हैं चार पांच में।
हुँ।
बाकी जूनियर में तो इसका बिल्कुल ये जूनियर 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 का तो सर ये कोर्स ही है, उसमें तो होना ही चाहिए।
हुँ।
तो ये है, तो इसलिए सर जी थोड़ा भाई मुझे तो कोई कंफ्यूजन नहीं। देखिए सर मुझे तो इस बात की और खुशी है कि मैं TET PASS हूँ, और विशेष रूप भले ही मुझे चाहे हमारी कमी रही वो मैं ये अपनी भी मानता हूँ, क्योंकि मैं भी सर उनतीस हजार में कुछ मतलब नंबरों से छूट गया, क्योंकि सच्चाई ये देखिए मैं झूठ बोलूंगा तो अपने आप से और ईश्वर से नहीं छिपा पाऊंगा, क्योंकि 2000 से पहले से मैं TET PASS नहीं था सर, वो 2017 से पहले TET PASS नहीं था सर, लेकिन 2018 से मैं हर बार जो भी टेट आ रहा है तो मैं या सी टेट आ रहा है मैं सब में अप्लाई करता हूँ।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
लोग कहते हैं मूर्ख हो, पैसा खर्च करते हो बे, बेवजह है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो मैंने कि देखिए सर, हाँ
अब अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दीजिए। आप 2006 से हैं ना शिक्षा मित्र?
हाँ 2006 से हूँ सर मैं।
तो एक ड्यूरेशन हो गया 2006 से 2017 तक और दूसरा हो गया 2017 के बाद वाला।
जी सर। जी बिल्कुल बिल्कुल।
आप 2006 से 2017 तक एक बार भी टेट सीटेट कुछ नहीं पास और 17 के बाद से लगातार पास कर रहे हैं।
हम्म,
इसमें कहीं न कहीं जो बदलाव हुआ, वो बदलाव हुआ है सोच का।
जी। नहीं ये बिल्कुल बात सही है।
सोच कहीं से बदला तो आप लगातार जो है हर बार पास करते जा रहे हैं और वही 17 के पहले कहीं न कहीं सोच नहीं रहा तो इस वजह से नहीं कर पाए।
अच्छा, हाँ, ये बिल्कुल बात ठीक है, ये मेरी ही कमी है। साथ ही मैं थोड़ा इंटीरियर एरिया जी जी।
ये आपकी नहीं आपकी ही नहीं, ये हर शिक्षा मित्र को हम कहते हैं भाई कि आप देखो ना कि 17 के बाद क्या ऐसा बदल गया कि इतने सारे शिक्षा मित्र TET PASS करने लगे।
<laughs> देख देख देखिए सर, यदि मैं यदि कोई अपनी गलती स्वीकार नहीं करता तो उसमें उसमें इम्प्रूव का तो कोई कॉलम ही नहीं बचता सर।
हाँ।
ठीक है, जो गलती स्वीकार करेगा वही अपने आप में सुधार कर पाएगा।
हाँ।
इसलिए चूंकि सर उस समय थोड़ा मैं इंटीरियर एरिया से था, केवल जो किताबें मिल गई लोकल में वही पढ़ ली।
हुँ।
लेकिन फिर मैं अपने आंवला आया, आंवला मेरा तहसील पड़ता है, उसके बाद मैं बरेली भी गया चंद्रा में पढ़ने, लेकिन वहां मुझे आंखें खुली मेरी, मुझे लगा अरे मैं तो कहाँ पढ़ा हुआ था, काश मैं पहले ही यहाँ आ जाता और दो महीने ही पढ़ लेता तो मेरा निश्चित रूप से हो जाता।
हुँ।
आ, वो वहीं पर मैं थोड़ा पिछड़ गया और मैं थोड़ा गलती कर गया वहाँ। फिर मैंने फिर लगातार कुछ अच्छी अच्छी किताबें ली, पृथ्वीनाथ पांडे की हिंदी है, सामान्य हिंदी भी है लूसेंट की, और बाकी अच्छी अच्छी किताबें ली मैंने।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
आ, उसमें मतलब पर्यावरण की भी ली मैंने, और उसके साथ साथ आ, इसकी चाइल्ड चाइल्ड साइकोलॉजी की भी ली उन्होंने, चाइल्ड डेवलपमेंट की मैंने तो कई अच्छी किताबें ली, उनको पढ़ा। तो अब मैं लगातार पास भी हो रहा हूँ। लेकिन मेरा उद्देश्य, मेरा मैंने ये कहा उनसे, मैं ये देख रहा हूँ कि आगे आने वाले समय में कि तुम लोग TET PASS कर, कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। जो कहते हैं क्यों पास क्यों आप पास हो गए तो क्यों आप मतलब आप पैसा खराब कर रहे हो। मेरा मेरा उनके लिए जवाब ये होता है, मैं ये अनुभव कर रहा हूँ कि आगे कंपटीशन कितनी हाई होती जा रही है, और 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 जो आम लोग हैं जो नहीं पढ़ रहे हैं उनके लिए कितना पढ़ने की आवश्यकता है।
हुँ।
यदि मुझसे कोई कन्वेशन करने बैठ गया कि भाई मुझे क्या करना है TET PASS, ऐसी TET PASS करने के लिए, तो मेरा अपना अनुभव होगा, जो मुझे मेरा प्रैक्टिकल अनुभव होगा, तो मैं उसके सही से कन्वेंस कर पाऊंगा, उसे कन्विंस कर पाऊंगा।
हुँ। हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
अन्यथा मुझे जानकारी नहीं है तो मैं बस दाएं बाएं की थोड़ी बहुत जानकारी दी तो तो फिर वो सही मुझे आया, सही उम्मीद करके उम्मीद करके आया है कि सही जानकारी मिलेगी सर, लेकिन वो मुझे मैं सही जानकारी नहीं दे पाऊंगा तो फिर उसकी नजरों में भी मेरी वैल्यू क्या होगी सर।
बिल्कुल, नदी की नदी की गहराई नदी की गहराई तो वही बता पाएगा ना जो नदी में उतरा होगा।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बाहर से किनारे से खड़ा होकर के जो देख रहा है, वो तो एक बता सकता है अंदाज़ से कि हाँ, नदी गहरा है, कितना गहरा है वो तो नहीं पता।
हम्म। हाँ हाँ, और वो अंदाज उसका गलत भी गलत भी हो सकता है और सही भी सर।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
हम्म, बस ये है।
तो
चलो सर, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और काफी दिनों से मैं प्रयास में था, कभी मतलब फोन बंद रहता था और कभी व्यस्त रहता था। हालांकि मैं भी समझता हूँ इतना बड़ा पूरा यूपी है और अदर राज्यों से भी फोन आते रहते हैं और आप अच्छे से समझाते हैं सभी को।
हुँ, हुँ।
और यदि कोई आपके बारे में कुछ कमेंट करता है और नेगेटिव कमेंट करता है तो मैं समझता हूँ कि वो आप में नहीं, उसकी सोच में ही कमी है सर। और क्योंकि आपने ऐसा कुछ नहीं कहा अब तक, जितनी भी वीडियो बनाई है जो किसी के बारे में गलत कहा हो। हाँ, किसी की सही को सही कह देना गलत नहीं होता, सही को सही ना कहना वो गलत होता है।
हुँ।
हालांकि कोई गलत हो, नाराज हो जाए या या भैया खुश हो जाए, ये उसका ये उस पर मैटर काम करता है, उसकी सोच है।
व्यक्तिगत है, हाँ। हुँ।
लेकिन आपने जो कहा है अब तक जिसके बारे में बीएड हो या बीटीसी हो या शिक्षा मित्र हो, वो उसके लिए कहा है यदि वो सही किया है। अब मान लो वो भी ऐसी अति अजीब तरह की बातें करें, उटपटांग बातें करें, हरकत करें, तो उसके बारे में कुछ कुछ तो आ ही जाएगा क्या व्यक्ति बात करने बैठ गया और इसे यही नहीं पता कि बेसिक ज्ञान होना चाहिए और पढ़ा रहा है या शिक्षा मित्र है तो, या बीटीसी वाला है तो वो के साथ बीएड की बातें क्यों कर रहे हैं।
हुँ, हुँ। क्योंकि हुँ।
ठीक है सर।
हुँ।
या बीएड वाला आ गया तो बीएड वालों को एक को नहीं, आपने चार को समझाया समझाया मतलब अपने भाषा में समझा दिया आपने। कहा था आप बताइए, आप टीचर बनने भी मत जाना बिल्कुल, बोले आप अपना वही काम करो, क्योंकि शिक्षक बनने के लिए थोड़ा जागरूक होना चाहिए कि आपने ये नहीं पता कब TET PASS किया है या उसमें सिलेबस क्या है, आपको क्या पढ़ाना है, कैसे बात करना है।
<chuckles>
तो ये बात सही है। हालांकि मैं आपसे बहुत अच्छी तरह से सेटिस्फाइड हूँ सर। और बाकी जो भी बात करे तो यदि आप पर निगेटिव कमेंट करता है तो मेरे समझ से वो उसमें कुछ सीखने की जरूरत है।
चलिए लोगों के लोगों के अप अ, अपनी-अपनी सोच है लोगों की और लोग जो है कहीं न कहीं निराश हैं इस वजह से जो है इस तरह की बातें करते हैं।
जी सर। हम्म बस।
ख़ैर, हर कोई जो है संतुष्ट हो भी नहीं सकता, तो इन चीज़ों पर हम उतना ध्यान नहीं देते हैं।
हाँ बस ये।
बस अपना प्रयास ये रहता है कि जो है जिनको समझ में आ रही हैं बातें, जो लोग जो है अ, कुछ समझ रहे हैं, सीख रहे हैं, जान रहे हैं, उनके लिए प्रयास अपना जारी रहेगा, बस इस उद्देश्य से करते रहते हैं और बाकी आप जैसे लोग अक्सर जो है मिलते रहते हैं, तो बातचीत अच्छी होती है और
जी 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 सर। बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी। हम्म, जी जी। नहीं सर, मेरे द्वारा कहीं आ, मतलब गलत उच्चारण हुआ हो या जल्दबाजी में कुछ ऐसे शब्द निकले, उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ मैं सर।
नहीं, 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 ऐसा कुछ नहीं। नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं।
जी जी।
हम तो बल्कि उम्मीद करते हैं कि आप जैसे लोग कॉल करें, आप लोगों से बातचीत हो, तो बेहतर तरीके से कन्वर्सेशन होगा और फिर ये सब जब डाला जाएगा तो अच्छा लगेगा।
हाँ, हाँ, जी जी।
नहीं तो कुछ-कुछ लोग ऐसा कभी-कभी फ़ोन कर देते हैं, बहुत सारे ऑडियो आज तक हमने डाले ही नहीं, अगर वो डाल दें, कोई मतलब नहीं है उसमें कोई ऐसा
जी सर। नहीं सर, मेरा कोई ऑडियो डालने की जरूरत नहीं है सर। बाकी आ, बाकी बस मैं तो आपसे ही बात करना चाह रहा था बस, बाकी कोई बात नहीं, ऑडियो कोई जरूरत नहीं है।
नहीं, नहीं, ऐसे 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 ऑडियो ऐसे ऑडियो जाएँगे तो एक ऑडियो जाता है तो हम मानते हैं कि अगर 10,000 लोगों ने वो सुना, तो 10,000 में से अगर एक व्यक्ति को भी उससे लाभ मिला, तो डालना जो है, मेहनत जो है वो सफल हो गया, सार्थक हो गया, हाँ।
जी। हम्म, जी सर। हम्म सार्थक है, बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा देखिए सर, मेरा मानना ये है, मैं शिक्षा मित्र अब तक बना हुआ हूँ, कहीं ना कहीं मेरी कमी है। गवर्नमेंट की मान लेता हूँ, लेकिन गवर्नमेंट का आप कहीं ना कहीं एक मान लीजिए परिवार के मुखिया के लिए ही कुछ गलत शब्द बोलेंगे, ठीक है, तो भैया वो काम तो करेगा, ले हो सकता है तुम्हारा पूरे परिवार का परिवार के मेंबरों को काम हो जाए बाद में आए, और वो तब करेगा ना कि परिवार के सदस्य हो इसलिए।
हुँ। अब इस चीज़ को इस चीज़ को इस चीज़ को ऐसे इस चीज़ को ऐसे देखिए, अभी अ, हाल ही में अ, लोगों को शौचालय और अ, आवास दिए गए।
तो जी। हाँ जी। हम्म जी सर। जी सर।
अब जो है अभी दिया गया है, और जिनको भविष्य में शौचालय या घर की ज़रूरत है, अब वो बैठे रहें कि भैया सरकार देगी तो हम बनाएँगे।
जी। जी। जी सर। जी सर।
सरकार कभी योजना फिर बनाएगी तब देगी ना।
बिल्कुल सही बात है।
बाकी आप अपना मेहनत कीजिए, कमाइए और जैसे अन्य लोग अपना घर बना रहे हैं, शौचालय बना रहे हैं, आप भी बनाइए, उसके लिए कोई रोक नहीं रहा है। ऐसे ही जितने भी शिक्षा मित्र हैं या बीएड, बीटीसी, डीएलएड उनको हम हर चीज़ कहते हैं कि सरकार को जो करना होगा वो तो अपने हिसाब से करेगी, अपने समय को देखते हुए करेगी, अपनी परिस्थितियों को देखकर।
नहीं जी सर।
कम से कम आप अपने लिए और किसी के लिए नहीं, आप अपने लिए तो निरंतर प्रयासरत रहिए कि आप कैसे जो है पैसा कमा सकें, कैसे कहाँ आगे हम ग्रोथ कर सकें, क्या-क्या रास्ते हैं, क्या विकल्प हैं, उनको तलाशिए।
जी सर।
लेकिन लोग ध्यान ही नहीं देते हैं। तो इसमें मैक्सिमम जो शिक्षा मित्र हैं, बहुत सारे शिक्षा मित्र ऐसे भी हैं जो बीएड वगैरह किए हुए, मैक्सिमम जो है शिक्षा मित्र 2002, 2001 या 2006 में जॉइन किए और ट्रेनिंग हुई 2014 में।
जी। नहीं, बिल्कुल, बिल्कुल सही है बिल्कुल। जी सर। जी सर।
तो कहीं न कहीं इस दौरान किसी ने अगर अपने से बीएड, बीटीसी कुछ भी करने के बारे में नहीं सोचा और फिर गवर्नमेंट ने कराया, तो कहीं न कहीं ये बात इंगित करता है कि वो अपने प्रति और किसी के प्रति हो या ना हो, लेकिन अपने प्रति भी वो कहीं न कहीं जागरूक नहीं रहे हैं।
जी, जी सर। हाँ, यही वजह है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। और देखिए सर, जिसको कुछ करना था या बिल्कुल अच्छा-सा मार्गदर्शक जैसे मिल गया किसी भी साथी को, मान लो मेरे यहाँ अ, एक शिक्षा मित्र है, पड़ोस में ही एक गाँव है, एक स- रूम सिंह भाई हैं हमारे, वो शिक्षा मित्र थे, 2004 में बने और उन्होंने फिर अ, उन्होंने बीएड किया, शिक्षा मित्र को से छुट्टी ले ली थी, फिर बीएड किया।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
बीएड के बाद में वो वो बताया 29,000 वाले में विज्ञान के शिक्षक बन गए हैं और अभी जूनियर में है सर।
अच्छा।
ठीक है, हाँ। और ऐसे ही आ, अभी हमारे साथ के ही हैं, उन्होंने इग्नू से ही बीएड किया था, वो भी शिक्षक बन गए सर पहले ही उसमें 69,000 वाले में ही बीएड से उन्होंने डाला।
तो बताइए जो लोग जो लोग स्वयं प्रयास करते रहे हैं, तो वो अ, धीरे-धीरे कहीं न कहीं आगे बढ़ते रहे और अच्छी जगह पहुँच गए पहले ही।
जी। जी, जी। हुँ। नहीं, बिल्कुल पहुँच गया सर, बिल्कुल सही बात है। देखिए सर, मानना ये है कि आप अपने पुराने समय को याद करेंगे तो केवल हताशा और निराशा ही आएगी और दुःख होगा।
चलिए हाँ।
बेहतर है कि अब पुराने समय को याद करके ये वर्तमान समय को क्यों नुकसान कर रहे हो, क्यों खराब कर रहे हो? इसलिए बेहतर है जो समय बीत गया वो बीत गया, गलतियाँ रहीं कुछ भी नहीं, लेकिन अपने आप में पूर्व की गलतियों से सीखो, वर्तमान में मेहनत करो, इसीलिए ही भविष्य तभी वो भविष्य आ, आपका उज्जवल हो सकता है। अन्यथा किसी पर उम्मीद रखें या हताशा निराशा रखें, वर्तमान को आप मतलब खराब कर रहे हैं तो भविष्य तो अंधकार में होगा ही।
बिल्कुल, बिल्कुल।
इसलिए वर्तमान में पुरानी बातों को केवल उनसे सीखो और उसे तरीका ढूंढो कि हमने ये गलती की थी, इसलिए ये वो आ, वो गलती दोबारा ना दोहराओ और सही तरीके से आप मेहनत करें जिससे कि भविष्य में कुछ जो शेष वर्षें बची हैं उसमें कम से कम उसमें तो हमारा भविष्य बन ही जाए।
हुँ। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
ये है। तो इसलिए सर जी।
चलिए तो कुल मिलाकर के हमें भी हुँ।
बाकी सर आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। बस इग्नू के संबंध में मुझे थोड़ा जानकारी लेनी थी और बाकी मैं अ, मतलब इसमें विभाग में हूँ, सारी जानकारी थोड़ा संज्ञान में रहती ही है और बाकी आपसे संपर्क में रहता हूँ तो सब कुछ ये नहीं जी।
हुँ, हुँ। तो चलिए नवंबर में नवंबर में आता है विज्ञापन तो इग्नू वाला फॉर्म डालिए और बेस्ट बेस्ट ऑफ लक, आप एंट्रेंस अच्छे से दीजिए और हो जाएगा।
जी जी सर, बिल्कुल बिल्कुल डालेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद सर, मोस्ट वेलकम सर आपका, और बात करके बहुत अच्छा लगा, बस इसलिए बात की थी।
हम्म,
ठीक है सर, शुभ संध्या सर।
हम्म, बिल्कुल, हमें भी अच्छा लगा। हम्म हम्म, शुभ संध्या।
ठीक, नमस्ते।
हम्म, नमस्कार।